आज इतना अच्छा नाश्ता बनाया कि सब मिनटों में चट हो गया। जी हाँ गाइस, दो कप आटे से, गेहूँ के आटे से मैंने इतना हेल्दी नाश्ता बनाया कि बच्चे तो खाएँगे ही खाएँगे, बड़े भी इसके जो है लवर हो जाएँगे। इतना गजब का बनता है, बहुत ही टेस्टी बनता है। मात्र आइए दस मिनट में तीन जो है नाश्ता बनाकर तैयार कर सकते हो और इससे ज़्यादा ये इजी है। तो चलिए यहाँ पे बनाते हैं। तो यहाँ पे हमने आधा कप जो है सूजी ले लिया है और इसको हमें करना है ग्राइंड। तो यहाँ पे हमने ले लिया है दो कप गेहूँ का आटा। ये गेहूँ का आटा घर का है जो हम पिसवाते हैं, वो डाल दिए हैं। साथ में हमने नमक डाल दिया है और इसके बाद इसको हम पीस लेंगे। अगर सूजी आपकी महीन है ना तो ज़रूरत नहीं है, बट अगर महीन नहीं है तो थोड़ा सा आप गेहूँ के आटे में इसको मिला के पीस लीजिए। इससे क्या होगी ना, बाइंडिंग बहुत अच्छी बनेगी और क्रिस्पीनेस बरकरार रहेगा। तो यहाँ पे देखिए हमने इसको पीस लिया है और अच्छे से ये मिल चुका है। तो अब इसको हम एक बाउल में निकाल लेते हैं और इसमें हम डालेंगे एक चम्मच रिफाइंड ऑयल। इससे जो हमारा नाश्ता बनेगा ना एकदम क्रिस्पी बनेगा, बढ़िया गजब का। तो इसको पहले हम तेल में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो यहाँ पे इसकी जगह पे एक चम्मच घी डाल सकते हो, घी से भी बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है। और उसके बाद इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसको टाइट आटा गूँथ लेंगे। मतलब गीला नहीं बनाना है, इसको थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसको गूँथना है ताकि ये एकदम टाइट जैसे डो बनता है ना वैसे बन के तैयार हो सकता है। वैसे तो बहुत लोग इसको मैदे से बनाते हैं, हमने तो इसको गेहूँ के आटे से बनाया है। मैदे से भी बहुत अच्छा होता है लेकिन खाने में अनहेल्दी होता है। अब क्या करेंगे, इसको हम आधे घंटे के लिए रख देते हैं जब तक हम इसका एक बढ़िया सा स्टफिंग तैयार करते हैं। तो यहाँ पे हमने तीन मीडियम के प्याज ले लिए थे। प्याज को हमने लच्छे में काटा है, पतले पतले लच्छे में काट लिया है। और उसके बाद यहाँ पे आटा देखिए आधा घंटा हो गया है, इसको हमने दोबारा से अच्छे से गूँथ लिया है। अब क्या करेंगे, इसकी ना बड़ी बड़ी लोई लेंगे। तो सबसे पहले मैं इसकी रोटियाँ बनाऊँगी, उसके बाद स्टफिंग तैयार करूँगी। तो यहाँ पे लोई को ना थोड़ा मोटा ही लेना है, मतलब जैसे आप पतला रोटी बनाते हो ना उससे थोड़ा सा मोटा रखना है तो अच्छा लगता है खाने में। तो यहाँ पे हमने इसको बड़ी सी रोटी की तरह बेल लेना है, बड़ी बड़ी, जितना बड़ा आपका चकला हो ना उतनी बड़ी <laughs> आप रोटी इसको बेल लीजिए। देखिए इस तरह से। और ये ना बहुत पतला है ना बहुत मोटा, मीडियम है। और उसके बाद तवे पे जितनी सारी रोटियाँ मुझे बनाना है उतनी सारी मैं सेक लूँगी। तो इसको उलट पलट के तवे पे ही सेक लेना है, इसको फुलाना नहीं है गैस पे। इस तरह से सारे रोटियों को उलट पलट के सेक लेना है। इससे ना थोड़ा सा मतलब ध्यान रखना कच्चा ना रहे, बढ़िया सीका रहे।
तो जैसे कि एक साथ सारी रोटियाँ सेक के उसको ना एक डिब्बे में भर के रख दूँ ताकि वो थोड़ा सा मॉइस्चर बना रहे। अब यहाँ पे स्टफिंग के लिए हमने यहाँ पे एक टमाटर लिया है, दो हरी मिर्च लिया है, मिर्च को छोटे छोटे पीसेस में काट लेंगे। टमाटर और प्याज को हमने स्लाइस में काटा है क्योंकि ताकि स्टफिंग ना भरने में आसान रहे और देखने में भी अच्छा लगे। हमने यहाँ पे एक कढ़ाई लिया है, कढ़ाई में एक चम्मच घी डाल दिया है। आप चाहे तो घी की जगह पे बटर भी डाल सकते हो, उससे भी बहुत टेस्टी बनेगा। यहाँ पे हमने आधा चम्मच जीरा डाल दिया है, हरी मिर्च को डाल दिए हैं। यहाँ पे थोड़ा सा हम अदरक डाल देंगे कद्दूकस करके, ग्रेट करके, इससे टेस्ट बहुत बढ़िया आएगा और खाने में पता भी नहीं चलेगा। और दो हमने यहाँ पे लहसुन को हमने जो है चॉप कर दिया, ग्रेट कर दिया है। और उसके बाद जो है थोड़ा सा मतलब हल्का सा जब एक मिनट तक भून जाए तो उसके बाद हम यहाँ पे प्याज डाल देंगे। तो इसको हमें ना ना जलाना है ना गलाना है, दोनों भी नहीं करना है, बस इसको हल्का सा दो से तीन मिनट तक मिक्स कर लेना है स्टफिंग को। इससे क्या होगी, जो हमारा नाश्ता बनेगा ना बहुत ही बढ़िया गजब का बनेगा। आधा चम्मच हमने रेड चिली पाउडर, आधा चम्मच हमने हल्दी पाउडर, आधा चम्मच हमने पनीर मसाला, आधा चम्मच हमने काली मिर्च, स्वाद के अनुसार नमक डाल दिया है। साथ में हमने थोड़ी सी किशमिश डाल दिया है। किशमिश से बहुत अच्छा मतलब बढ़िया सा टेस्ट आता है नमकीन और मीठे की। और बस इसके बाद इसको हम एक मिनट ढक के पका लेंगे, ज़्यादा नहीं, बस एक मिनट ढक के इसको पका लेना है। यानी कि मतलब मैंने पहले भी बोला कि इसको जलाना नहीं है ना गलाना है, बस इसको हल्का सा एक मिनट तक पका लेना है। तो देखिए पक चुका है, गैस के फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। और उसके बाद अब यहाँ पे हम एक रोटी लेंगे और रोटी की देखिए साइज़ मतलब बड़ी है, तो बड़ी बड़ी रोटी का बनाएंगे ना तो एक रोटी में बहुत अच्छे से बच्चों का पेट भर जाएगा। यहाँ पे हमने जो है मेयोनीज लगा दिया है, वेज मेयोनीज है। आपके पास अगर वे, वेज मेयोनीज नहीं है तो यहाँ पे आप ग्रीन चटनी का इस्तेमाल कर सकते हो, सॉस का इस्तेमाल कर सकते हो, जो भी आपके पास है लगा सकते हो। तो यहाँ पे हमने जो है ये चिली सॉस लगा दिया है और उसके बाद अच्छे से जो रोटी में फैला लेना है। और या इसका जो बीच का ये सेंटर वाला पार्ट है ना, इसको चाकू से काट देंगे। और उसके बाद जो स्टफिंग हमने बनाया था, जो स्टफिंग ये प्याज और टमाटर का, तो उसको हम क्या करेंगे, थोड़ा थोड़ा पूरे रोटी पे इस तरह से फैला लेंगे। और उसके बाद जब अच्छे से फैला लेंगे तो यहाँ पे पनीर को जो है ग्रेट कर लेंगे। ये एकदम इतना गजब को लगता है और सबसे बड़ी चीज़ ना, ये बहुत जल्दी बन जाता है। मतलब कि पाँच मिनट इसको लगा था बनाने में और पाँच मिनट हमें रोटी सेकने में लगा था, बाकी मिलाने में टाइम नहीं लगता। तो यहाँ पे हमने थोड़ा सा ऑर्गेनो डाल दिया, थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डाल दिया है और साथ में यहाँ पे डालेंगे स्लाइस वाला चीज़। अगर आपके पास वो मोजरेला चीज़ है तो वो सबसे बेस्ट है, हमारे पास ये स्लाइस वाला था ना तो हमने यही डाल दिया था। और उसके बाद इसको डाल के और ऊपर से थोड़ा सा चाट मसाला छिड़क देंगे। तो ये हमारा जो है नाश्ता रेडी है, बस इसको पकाना है सिर्फ तीन से चार मिनट। और इस तरह से इसको रोल आउट करते हुए इसको फोल्ड कर लेना है। देखिए इस तरह से ट्रायंगल में इस तरह से रोल कर लेना है और उसके बाद इसको हम क्या करेंगे, सेकेंगे ताकि ये बढ़िया से क्रिस्पनेस हो जाए और बहुत ही गजब का लगे। तो यहाँ पे हमने पैन ले लिया है, थोड़ा सा हमने एक चम्मच तेल डाल दिया है। मतलब यही जान लीजिए इसमें तेल भी नहीं लगता है और खाने में इतना गजब का लगता है। तो क्या करेंगे, तेल जब गर्म हो जाए ना तो रोटी को एक साइड से पहले तेल लगा के इसको फिर पलट देंगे। तो इससे क्या होगा ना, तेल भी कम लगेगा और बहुत अच्छे से सीख भी जाएगा पराठे की तरह। इस तरह से इसको सेक मतलब कर लेना और इसको ढक के मैं इसको तीन से चार मिनट के लिए पका लूँगी। तो एकदम गैस के फ्लेम को धीमा रखना है, तेज़ मत रखना, नहीं तो ये जल जाएगा बाहर से, अंदर से जो है जो माल है ना फिर पकेगा नहीं। तो वैसे तो पकाने की ज़रूरत नहीं है, बस थोड़ी सी रोटी जो है क्रिस्पी हो जाए। तो ये देखिए हमारा गर्मा गर्म पाँच मिनट में इतने सारे नाश्ता बन के तैयार और बच्चों को इतना पसंद आया, बच्चों के साथ साथ बड़ों को भी बहुत मज़ा आया खा के। तो ये रेसिपी आप ज़रूर बनाना, अपने बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हो। अगर सुबह आपको जल्दी है, आपके पास टाइम नहीं है, तो आप फटाफट से ये बना के दे सकते हो, बच्चों को बहुत पसंद आएगा। ध्यान रखना अगर आपका छोटा बच्चा है तो मिर्च का इस्तेमाल कम करना। तो आज की हमारी ये नाश्ता रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी प्लीज़ ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। अच्छा लगे तो शेयर करना, नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लेना, एक लाइक ज़रूर कर देना। मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए thank you for watching.